हेलो फ्रेंड्स, cooking93 में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मज़ेदार सी रेसिपी। अगर घर पर सब्जी ना हो और झटपट सब्जी बनाने का मन हो
तो मेरे इस तरीके से बनाएँ बहुत ही स्वादिष्ट सी अंडा कड़ी की सब्ज़ी।
अंडा कड़ी बनाने के लिए यहाँ पर हमने छः से सात अंडों को अच्छे से बॉईल कर कर ले लिया है। अब हम इसमें हल्का हल्का सा कट लगाएंगे। कट लगाने से जो हम इसको ऑयल में फ्राई करेंगे तो ये ऑयल में जाकर चटकेंगे नहीं, और जब हम इसकी ग्रेवी रेडी करेंगे तो उसका जो मसाला है वो अंडों के अंदर तक चला जाएगा, जिससे इनका जो टेस्ट है वो और भी बढ़ जाता है। यहाँ पर मैंने सारे अंडों को कट लगा लिया है। अब एक बाउल में लेंगे इन्हें और इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लेंगे और एक एक करके अंडों को इसमें डाल देंगे। यहाँ हम अंडों को हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। फ्राई होने के बाद हम इनको एक एक कर कर इसमें से निकाल लेंगे। यहाँ हमारे अंडे अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इन्हें निकाल लेंगे हम। इस तरीके से अंडों को फ्राई करने से इस पर कलर भी बहुत अच्छा आता है और देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। अब यहाँ हम ग्रेवी रेडी करने के लिए दो मीडियम साइज़ के टमाटर, दो से तीन मीडियम साइज़ की प्याज, दो हरी मिर्च, एक अदरक का टुकड़ा, थोड़े से लहसुन की कलियाँ लेंगे। इनको हम रफली चॉप कर लेंगे और रफली चॉप करने के बाद एक पैन में थोड़ा सा ऑयल लेंगे। ये वही ऑयल है जिसमें हमने अंडे फ्राई करे थे।
ऑयल गर्म होने के बाद चॉप किए हुए लहसुन, अदरक, प्याज को हम इसमें डाल देंगे और एक से दो मिनट तक हम इसी तरीके से इसे सॉफ्ट करेंगे। इन्हें सॉफ्ट होने के बाद हम अपने टमाटर भी इसमें डाल देंगे और इन्हें चला चला कर दो से तीन मिनट तक अच्छे तरीके से पकाएंगे जब तक कि सॉफ्ट ना हो जाए। जब ये सॉफ्ट हो जाएंगे तो हम अपनी गैस की जो फ्लेम है उसको बंद कर देंगे और इन्हें ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद एक मिक्सर जार में इसको डालकर हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। इस तरीके से तैयार किया हुआ जो पेस्ट है वो बहुत स्मूथ बनकर रेडी होता है और इसकी जो ग्रेवी है वो भी बहुत अच्छी बनती है। अब एक पैन लेंगे, पैन में हम थोड़ा सा ऑयल लेकर गरम करेंगे। गरम होने के बाद इसमें एक बड़ी इलायची डालेंगे, तो लाल मिर्च डालेंगे, तो लौंग और दो काली मिर्च यहाँ डालेंगे। इनको अच्छे से चटका कर हम भून लेंगे। भूनने के बाद जो हमने ग्रेवी रेडी करी थी
उसको ऑयल में डाल देंगे और अच्छे तरीके से इन्हें मिक्स करेंगे। यहाँ पर अच्छे से इसको दो से तीन मिनट तक पकाएंगे हम। दो से तीन मिनट तक पकने के बाद ये हल्का सा ऑयल सेपरेट कर देगा।
उसके बाद यहाँ हम इसमें कुछ पाउडर मसाले डालेंगे, जिसमें हम सबसे पहले
आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। टेस्ट के अनुसार हम यहाँ पर नमक डालेंगे।
टेस्ट के अनुसार ही यहाँ पर हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आप जितना खाते हैं उस हिसाब से यहाँ पर मिर्च डाल सकते हैं। और यहाँ पर आधा चम्मच से थोड़ा कम मैंने गरम मसाला लिया है, उसको भी इसमें डाल देंगे। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे।
ताकि जो पाउडर मसाले हमने डाले हैं वो ग्रेवी के साथ में बहुत अच्छे तरीके से पक जाएँ और जो ग्रेवी का कलर है वो बहुत अच्छी तरीके से खिल कर आए। यहाँ पर मसाले को पकते पकते एक से दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसे
एक से दो मिनट तक इसको ढककर पकाएँगे। यहाँ
यहाँ एक से दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसको खोलकर चेक करेंगे। हमारी जो ग्रेवी है वो अच्छे से पक गई है, उसका कलर भी बहुत अच्छे से आया है। अब जो हमने अंडों को फ्राई कर कर लिया था उसको एक एक करके इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से ग्रेवी के साथ में मिक्स कर देंगे ताकि जो ग्रेवी का मसाला है वो अंडों के अंदर तक अच्छे तरीके से चला जाए। इसे यहाँ इसी तरीके से मिक्स करने के बाद हम इसको दो से तीन मिनट के लिए ढक कर पकाएंगे। दो से तीन मिनट बाद हम इसको उघाड़ के देखेंगे तो यहाँ पर हमारी जो ग्रेवी है वो बहुत अच्छे से रेडी हुई है।
और बहुत अच्छे तरीके से अंडे ग्रेवी के साथ में पक गए हैं। अब यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। आप चाहें तो इस तरीके से भी ग्रेवी को रख सकते हैं, बट यहाँ पर मैं थोड़ा इसमें पानी डाल रही हूँ। पानी डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक हम इसको फिर से ढककर पकाएंगे। यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए हैं, हम इसको खोल कर देखेंगे। बहुत अच्छे से हमारी जो ग्रेवी है वो भी रेडी हुई है और अंडे भी ग्रेवी के साथ में पक चुके हैं। अब हम यहाँ पर थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे और बारीक कटा धनिया इसमें डालेंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। यहाँ पर हमारी जो anda kari है वो बनकर रेडी हो गई है। आप इस तरीके से anda kari बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनती है और झटपट बनकर रेडी हो जाती है। देखिए कितनी मज़ेदार सी हमारी anda kari बनकर रेडी हुई है।
मेरे इस तरीके से अगर anda kari बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट बनकर रेडी होगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही कमेंट भी कीजिए कि आपको मेरी जो वीडियो है कैसी लगी, ताकि और मोटिवेशन मुझे मिल सके। और साथ ही जो साथ वाला बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिएगा ताकि आगे की जो वीडियोस हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.